दुनिया की सबसे ताकतवर चीज है इच्छा शक्ती, जिसकी बदोलत आप सब कुछ बदल सकते हैं। राधे राधे शर्मा जी की कहानी चैनल पर आप सब का हारदी खारदी स्वागत अभीननदर। एक बार की बात है कि हस्पताल में एक एक्सिडेंट का केस आया। हस्पताल के मालिक डोक्टर ने ततकाल खुद जाकर आईस्यू में केस की जाच की। दो-तीन घंटे के ओपरेशन के बाद डोक्टर बाहर आया और अपने स्टाफ को कहा कि इस व्यक्ति को किसी प्रकार की कमी या तकलीफ नहीं होनी चाहिए। और उससे इलाजवेद दवा के पैसे न लेने के लिए भी कहा। तकरीबन 15 दिन तक मरीज हस्पताल में रहा। जब बिल्कुल ठीक हो गया और उसको डिस्चार्ज करने का दिन आया तो उस मरीज का तकरीबन धाई लाक रुपे का बिल हस्पताल के मालेक और डोक्टर की टेबल पर आया। डोक्टर ने अपने अकाउंट मेनेजर को बुला कर कहा इस व्यक्ति से एक पैसा भी नहीं लेना है ऐसा करो तुम उस मरीज को लेकर मेरे चेंबर में आओ। मरीज वीलचेयर पर चेंबर में लाया गया। डोक्टर ने मरीज से पूछा प्रवीन भाई मुझे पहचानते हो। मरीज ने कहा कि लगता तो है मैंने आपको कहीं देखा है। डोक्टर ने कहा याद करो अंदाजन दो साल पहले सुर्यास्त के समय शेहर से दूर उस जंगल में तुमने एक गाड़ी ठीक की थी। उस रोज मैं परिवार सही पिकनिक मना कर लोट रहा था कि अचानक कार में से धुआ निकलने लगा। और गाड़ी बंध हो गई। कार एक तरफ खड़ी कर हम लोगों ने चालू करने की बहुत कोशिश की। परन्तु कार चालू नहीं हुई। अंधेरा थोड़ा थोड़ा घिरने लगा था चारों और जंगल और सुनसान वातावरन था। परिवार के हर सदस्से के चेहरे पर चिंता और भै की लकीरे थोड़ी ही देर में चमतकार हुआ बाई के उपर तुम आते दिखाई दिये। हम सबने दया की नजर से हात उचा करके तुमको रुकने का इशारा किया। तुमने बाई खड़ी करके हमारी परिशानी का कारन पूछा। तुमने कार का बोनट खोल कर चेक किया और कुछ ही चनों में कार चालू कर दी। हम सब के चेहरे पर खुशी की लहर दोड गई। हमको ऐसा लगा जैसे भगवान ने आपको हमारे पास भीजा है। क्योंकि उस उनसान जंगल में रात गुजारने के ख्याल मात्र से ही हमारे रोंगटे खड़े हो रहे थे। तुमने मुझे ब पश्किल समय में मदद नहीं मिलती। तुमने ऐसे कठिन समय में हमारी मदद की। इस मदद की वैसे तो कोई कीमत नहीं है। यह अमुल्य है परन्तु फिर भी मैं पूछना चाहता हूं कि आपको कितने पैसे दूँ। उस समय तुमने मेरे आगे हाट जोड़कर दो वे शब्द मेरे जीवन की प्रेरना बन गए थे। तुमने कहा था कि मेरा नियम और सिध्धान्त है कि मैं मुश्किल में पड़े व्यक्ती की मदद के बदले कभी कुछ नहीं लेता। मेरी इस मजदूरी का हिसा भगवान रखती है। उसी दिन मैंने सोचा कि जब एक सामा अन्य आय का व्यक्ती इस प्रकार के उच्विचार रख सकता है और उनका संकल्प पूर्वक पालन कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकता और मैंने भी अपने जीवन में यही संकल्प ले लिया है। दो साल हो गए हैं मुझे कभी कोई कमी नहीं आई। अपेक्षा पहले से अधिक मिल रहा है। यह हस्पताल मेरा है तुम यहां मेरे महमान हो और तुम्हारे ही बताई हुए नियम के अनुसार मैं तुमसे कुछ भी नहीं ले सकता। यह तो भगवान की कृपा है कि उसने मुझे ऐसी प्रेरना देने वाले व्यक्ति की सेवा करने का मुका मुझे द मेरी मजदूरी का हिसाब भी उपर वाला रखेगा और कभी जब मुझे जरूरत होगी वो जरूर चुका देगा। डोक्टर ने प्रवीन से कहा। तुम आराम से घर जाओ और कभी भी कोई तकलीफ हो तो बिना संकोच के मेरे पास आ सकते हो। प्रवीन ने जाते हुए चे आज मेरे कर्म का पूरा हिसाब ब्याज समेथ चुका दिया। तो बेटा याद रखो कि एक बार भगवान चाहे माफ कर दे परंतु कर्मों का हिसाब चुकाना ही पड़ता है। तो कहानी तो आपको अच्छी लगी होगी। तो अगर चैनल पर नए आए हैं तो फटा-फट चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक और शेर करें, कमेंट करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि ऐसी ही मोटिवेशनल स्टोरी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।